Doston, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी कुरकुरा सा नाश्ता, जो बनाना बिल्कुल आसान है और मिनटों में बनके तैयार हो जाता है बिना झंझट के। तो दोस्तों, अगर रेसिपी पसंद आई तो इसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने एक बार बना ली तो आप इसको बार बार बनाना चाहोगे, इतना ये टेस्टी बनता है। तो यहाँ इसके लिए मैंने लिए हैं उबले हुए आलू, चार मीडियम साइज़ के मैंने उबले हुए आलू ले लिए हैं और इनको ठंडा कर लिया था। और इसमें अभी डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, साथ में मैंने यहाँ पे डाली है एक कटोरी के करीब बारीक कटी हुई हरी मेथी, इसको अच्छे से धो के मैंने काट लिया था। और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हरा धनिया और इसी के साथ डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्चें। यहाँ पे दो तीन हरी मिर्चें ली हैं। तीखा आप जितना खाना चाहें उतना रख सकते हैं। थोड़ी डाल देंगे इसमें अदरक कटी हुई, अगर आप पीस के भी डालना चाहें तो डाल सकते हैं। दो मैंने लाल मिर्ची कट करके ली है और यहाँ पे तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार रख सकते हैं। अभी मैंने इसमें डाला है एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी का और दो चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है अमचूर का पाउडर और मैगी मसाला डाला है बच्चों का फेवरेट एक चम्मच, और साथ में डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। और फ्रेंड्स, इसी के साथ डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। आप कुटी हुई काली मिर्च भी इसमें डाल सकते हैं। अभी मेरे पास कुटी हुई काली मिर्च नहीं थी तो मैंने नहीं डाली। आधा चम्मच काला नमक और एक चम्मच साधारण नमक भी मैंने इसमें डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। थोड़ा सा बैटर हमें ढीला लग रहा है इसलिए मैंने तीन टेबल स्पून के करीब यहाँ सूजी डाली है। अगर आप चाहें तो इसमें ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं अगर आपको ये थोड़ा सा ढीला लगे तो। फ्रेंड, ये हमारा बन के तैयार हो गया है। तो अभी इसकी मैं गोल गोल शेप में टिक्कियों की आकार की हम बना लेंगे। तो आप शेप वैसे कोई भी रख सकते हैं, पर आप एक जो लोई बनाते हैं उस तरीके का आप बना लें। नींबू के साइज़ का मैंने यहाँ पे रखा है, आप बड़ा भी बना सकते हैं। और अभी हम वो सब उस तरीके बना के तैयार कर लेंगे। और अभी यहाँ पे मैंने एक बोल में लिया है एक कटोरी जो गेहूं का आटा है वो, थोड़ा सा हरा धनिया और लाल मिर्च कटी हुई, और एक चम्मच डाल देंगे इसमें जो ये नमक होता है साधारण नमक वो, और लाल मिर्ची पाउडर डाला है आधा चम्मच, आधा चम्मच हल्दी, आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, और इसी साथ आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ी सी मैंने अजवाइन डाली है फ्लेवर के लिए, और एक चम्मच के करीब इसमें ऑयल डाल देंगे। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। और इसमें पानी डाल के इसका हम पतला घोल बना लेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है दोस्तों, एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो ये ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी हम इसमें डालते जाएंगे और इसका हम एक गाढ़ा बैटर बना के तैयार कर लेंगे, जैसे ब्रेड के पकोड़े बनाते हैं उस तरीके का।
तो इसको दो मिनट तक हमें फेंटना भी है ताकि ये फ्लफ़ी हो जाए थोड़ा। तो फ्रेंड मैंने इसको फेंट भी लिया है और साथ में हमारा बैटर है जो बन के तैयार हो गया है। इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। तो इधर मैंने ये गोल गोल लोइयाँ भी बना के इसकी बैटर मिक्सर की तैयार कर ली हैं। तो अभी हम इसमें डिप करके डीप फ्राई करेंगे। तो अभी हम एक इसमें डाल के मैं आपको दिखा दे रही हूँ। इस तरीके से इसमें डाल के हम गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड इसी तरीके का रखना है, बैटर पतला ना रखें। और यहाँ पे मैंने मीडियम हॉट ऑयल लिया है, बहुत ज़्यादा ठंडे तेल में आप ना डालें और बहुत ज़्यादा गर्म में भी ना डालें। तो ये सब टिक्कियाँ जितनी भी इस एक बार में आई उतनी आप इसमें डाल दीजिएगा। और इस तरीके से चम्मच की सहायता से आप इसमें ऑयल ऊपर तक डाल दें ताकि ये ऊपर से भी जल्दी सिक जाए और बहुत ही जल्दी ये पक जाते हैं। इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पकौड़ों में थोड़ा टाइम लगता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो फ्रेंड इसको अलट पलट कर दिया है मैंने दूसरी साइड से और इसको अभी हम दो मिनट के लिए और पका लेते हैं, दोनों तरफ से ये क्रिस्पी हो जाए। तो फ्रेंड ये बनके हमारे तैयार हो गए हैं और अभी हम इसको निकाल लेते हैं। तो देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं। इसी तरीके से हम सब बना के तैयार कर लेंगे दोस्तों। इसको बनाना बेहद आसान है और सामान भी कोई ज़्यादा नहीं लगता है। आजकल मेथी वगैरह सब आ रही है। तो इस तरीके से हम इसके ऊपर भी ऑयल डाल देंगे और इनको भी उसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। पर इतना ध्यान रखना है कि आंच हमें मीडियम रखनी है। तो फ्रेंड ये हमारे, ये भी हमारे बन के तैयार हो गए हैं, दूसरे वाले भी। तो फ्रेंड रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसको हरी चटनी के साथ, दही के साथ आप परोसिएगा, बहुत ही टेस्टी बनते हैं।